आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी और आलू से बना हुआ बहुत ही टेस्टी यमी सा नाश्ता, जिसे आप झटपट से बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स ये बनकर तैयार हो जाता है। शाम की छोटी मोटी भूख के लिए या कभी भी आपको स्नैक्स खाने का मन करता है तो आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो से तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके इस तरह से ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी भरकर सूजी, ये डेढ़ सौ ग्राम है। दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, एक छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, चॉप किया हुआ धनिया डाल देंगे, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डाल देंगे। साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। आप यहाँ पर अपने मन अनुसार कोई भी मसाले या फिर वेजिस भी डाल सकते हैं। लास्ट में डाल देंगे दो चम्मच करके गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। पानी का इस्तेमाल हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आलू के मॉइस्चर में ही सूजी हमारी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक डो बना लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया सा हमारा ये डो बनकर तैयार हो गया है। अब आप चाहें तो इसे तुरंत ही जैसे भी शेप में बनाना चाहें इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल ट्रायंगल शेप में बना रही हूँ। आप राउंड में, स्क्वायर में, रोल में जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं। झटपट से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसमें ट्रायंगल शेप दे दिया है। इसी तरह से हम बाकी के सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने बना लिया है। बाकी के भी हमें इसी तरह से बनाकर तैयार करना है। तो नाश्ता हमारा तैयार है। इसे फ्राई करने के लिए यहाँ पर तेल को मैंने मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है। अब इन्हें दोनों तरफ से हम सेलो फ्राई कर लेंगे। आप डीप फ्राई या फिर बेक भी कर सकते हैं, एयर फ्राई भी कर सकते हैं। तो जो ऑप्शनल आपको सही लगे आप अपने हिसाब से कर लें। इन्हें दोनों तरफ से हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। दोनों तरफ से सिके इतना हमें इसे फ्राई करना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी इन्हें फ्राई ना करें, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। जैसे ही ये एक तरफ से थोड़े गोल्डन क्रिस्प होने लगे तब आप इन्हें टर्न कर लें। तो ये देखिए बढ़िया सा सुनहरा सा कलर इसमें आना शुरू हो गया है। दोनों तरफ से आप इसी तरह से पलट पलट कर सेक लें जब तक कि आपको लगने न लगे कि अंदर से कच्चे नहीं रह गए हैं। तो सारा प्रोसेस हमको मीडियम फ्लेम पर ही करना है और अच्छे से इन्हें सेक लेना है। बढ़िया से गोल्डन कलर के हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इन्हें अब हम निकाल लेते हैं बाहर और इसी तरह से बाकी के बचे हुए बैचेस को भी हम फ्राई कर लेंगे।
तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारा आलू और सूजी से बना हुआ बहुत ही टेस्टी चटपटा सा नाश्ता। I hope कि आपको ये आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप देखिएगा इसको अंदर से भी जब हम तोड़ेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी यमी सा बनकर तैयार हुआ होगा ये। आप इसे किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ, बहुत कम मेहनत के साथ ये नाश्ता बन जाता है। तो जल्दी से अपने किचन में जाइए और इस नाश्ता को बनाकर देखिए। वेरिएशन आप इसमें अपने हिसाब से रख सकते हैं। आप इसमें कोई वेजेस भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.